तो साथियों नमस्कार, आज की इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सेफ्क्यून केयर इंजेक्शन के बारे में। यानी कि गाइस ये जो इंजेक्शन है, ठीक है, इसे हम कब एनिमल में उपयोग में लाते हैं, कितनी डोज रेट हमें एनिमल में इस इंजेक्शन की देनी होती है। सो गाइस ये जो इंजेक्शन है ये फोर्थ जनरेशन का एंटीबायोटिक है और इसमें जो साल्ट पड़ा होता है वो होता है Cefquinome Sulfate Inj. ये इसमें साल्ट पड़ा होता है और 2.5% जो है इसमें ये कंपोजिशन में आती है। तो गाइज़ इस इंजेक्शन के बारे में आज मैं आपको पूरा डिटेल से बताऊंगा कि कब इसे पशु में उपयोग में लाते हैं, किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किस पशु में कितनी डोज देनी है और किन किन स्पीसीज़ में हमें इसको उपयोग में लाना है। यानी कि इस इंजेक्शन के बारे में ए टू जेड जितनी भी जानकारियाँ हैं वो मैं आपको आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो आप एंड तक बने रहिएगा और अगर आप Veterinary Classes YouTube channel पर नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन होता है उसको भी दबा लीजिएगा। सो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज़ ये जो सेफ्क्यून केयर इंजेक्शन है फोर्थ जनरेशन एंटीबायोटिक, ठीक है, तो ये बहुत सारी कंपनियों का आता है। डेगनाला नामक कंपनी का आता है, बोविकॉन कंपनी का आता है, मतलब ढेर सारी कंपनियों का आता है। कोई 500 सौ एम जी में आता है, कोई 2.5% में आता है, कोई 750 एम जी में आता है। ठीक है, ये बहुत सारी कंपनियों का आता है। और ये जो इंजेक्शन आज हम बात करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस इंजेक्शन में क्या होता है कि ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। ठीक है, यानी कि ये क्या करेगी, जो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव जो बैक्टीरिया होते हैं दोनों पर काम करेगी, जिसमें कि स्टेफिलोकोकस और जो कॉरिले बैक्टीरियम होता है, ठीक है, दोनों तरह के बैक्टीरिया पर, यानी कि ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव दोनों तरह के बैक्टीरिया पर काम करती है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों इसके बारे में जो ध्यान देने वाली बात यह है कि ये फोर्थ जनरेशन एंटीबायोटिक है, तो इसके रिगार्डिंग मतलब इस साल्ट वाले जितने भी इंजेक्शन आते हैं उनका जो आपको उपयोग है वो बड़ी सावधानी से करना है और हमेशा वेटनरी डॉक्टर की सहायता के अनुसार या उनसे ही उपयोग में लाना है। दोस्तों अदरवाइज़ आप अन्य एंटीबायोटिक का उपयोग कर सकते हैं। जब इस इंजेक्शन की ज़रूरत पड़े, यानी कि आपको लग रहा है कि अब हमें इस एंटीबायोटिक के उपयोग में लाना ही पड़ेगा, उसी कंडीशन में आप जो है इस इंजेक्शन को, सेफ्क्यून केयर इंजेक्शन को या अन्य किसी इस साल्ट वाले इंजेक्शन को उपयोग में लाएं। अदरवाइज़ अगर ज़रूरत नहीं है तो उपयोग में ना लाएं। तो गाइज़ इसे आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से परचेज़ कर सकते हैं, या आपको वेटनरी के मेडिकल स्टोर में ईज़िली मिल जाती है, नहीं तो आप इसे ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं।
तो गाइज़ अब हम बात करते हैं ये जो एंटीबायोटिक है ये किन किन रोगों में एनिमल्स में काम करती है। ठीक है दोस्तों। सो गाइस जैसे कि पशु में क्या है कि मैस्टाइटिस हो गया है, जिसे कि हम थनैला रोग भी कहते हैं, तो चाहे वो कोई भी कंडीशन हो मैस्टाइटिस की, तो मैस्टाइटिस की कंडीशन में एनिमल में इस इंजेक्शन को उपयोग में लाया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों अगर एनिमल में रेस्पिरेटरी ट्रैक संबंधी कोई इन्फेक्शन हो गया है, ठीक है, डिजीज़ है, जैसे पशु में क्या होता है कि पास्चुरेला मल्टोसिडा, ठीक है, जो गलघोंटू बीमारी होती है, इस तरह जैसे न्यूमोनिया हो जाता है, ठीक है, इस तरह की मतलब रेस्पिरेटरी ट्रैक से संबंधी जितने भी कंडीशंस आती हैं पशु में, तो उसमें भी आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। ठीक है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों क्या है कि जो डर्मेटाइटिस होता है, ठीक है, कुलिक होता है एनिमल्स में, पेट वगैरह में दर्द इत्यादि, तो इन सभी कंडीशंस में क्या है कि ये जो इंजेक्शन है इसको एनिमल में उपयोग में लाया जा सकता है। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों इस इंजेक्शन के बारे में एक बात ये है कि क्या होता है कि इस इंजेक्शन को हमेशा एनिमल में दो रूटों से ही उपयोग में लाया जा सकता है, एक इंट्रामस्कुलर और दूसरा सबकुटेनियस। ठीक है, इंट्रामस्कुलर और सबकट। और जब आप इसको पशु में इंट्रामस्कुलर लगाते हैं तो डीप इंट्रामस्कुलर ही उपयोग में लाएं। ठीक है दोस्तों। और गाइज इस इंजेक्शन की जो वायल है वो आपको 10 एम एल में, 30 एम एल में, 100 एम एल में, ठीक है, ये जो वायल है वो आपको मिल जाती है। ठीक है फ्रेंड्स। अब दोस्तों इसके अलावा हम बात करते हैं कि ये जो इंजेक्शन है इन्हें किन किन स्पीसीज़ में उपयोग में लाया जा सकता है। तो गाइस इसे हम हमारी गाय हो गई, भेड़ बकरियों में, पिग में, हॉर्स में, डॉग में, गोट शीप में, फाउल में, इन स्पीसीज़ में इस फोर्थ जनरेशन की एंटीबायोटिक को उपयोग में लाया जा सकता है। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों ये जो इंजेक्शन है, मतलब अगर आपको त्वचा या फिर आंखों के ऊपर इस इंजेक्शन को नहीं लगाना है, बड़ी सावधानी से आपको इस इंजेक्शन को उपयोग में लाना है। ठीक है, अगर आपको किसी प्रकार की एलर्जी है या आपके हाथ में कोई घाव है या फिर जो आप कह सकते हैं कि हाथों में चित्ते पड़े हुए हैं, तो आप थोड़ा सावधानी से पशु में इस इंजेक्शन को लगाएं। और जहां पर आप पशु में इस इंजेक्शन को लगाते हैं, जैसे इंट्रामस्कुलर लगा रहे हैं, तो वहाँ पर जो है गांठ बनने का खतरा रहता है, तो इसीलिए आप डीप इंट्रामस्कुलर लगाएं। और इसके अलावा जो डोज रेट मैं आपको बताऊंगा उसी हिसाब से पशु में इसकी डोज देनी है। ओवरडोज करेंगे तो फिर पशु में दिक्कत हो सकती है। ठीक है दोस्तों।
अब दोस्तों बात करते हैं कि किस पशु में हमें इस इंजेक्शन की क्या डोज देनी है। तो गाइस इस इंजेक्शन की जो डोज है वो एक से दो M G, one to two M G पर के जी बॉडी वेट होती है। इसकी जो डोज रेट है, ठीक है, one two M G पर के जी बॉडी वेट। तो गाइस जैसे कि अगर लार्ज रूमिनेंट्स हैं, जैसे कि बड़ी गाय है, है ना, अगर लार्ज रूमिनेंट्स है तो उसमें आप 10 से 15 एम एल इंट्रामस्कुलर, ठीक है, लार्ज एनिमल में 10 से 15 एम एल इंट्रामस्कुलर दिया जा सकता है। और जैसे कि स्मॉल रूमिनेंट्स हैं, जैसे कि हमारी शीप, गोट या काफ हो गया, तो उसमें जो है इस इंजेक्शन को एक से पाँच एम एल, ठीक है, एक से लेके पाँच एम एल तक इंट्रामस्कुलर दिया जा सकता है। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों इसके अलावा अगर हम बात करें डॉग में, तो डॉग में क्या है कि 2.5 से लेकर 3 एम एल तक, 2.5 से लेकर 3 एम एल तक इस इंजेक्शन को फोर्थ जनरेशन एंटीबायोटिक को उपयोग में लाया जा सकता है। ठीक है दोस्तों। तो गाइस इसके अलावा जैसे कि पशु में और भी बहुत सारी जो है तकलीफ़ पशु में आ जाती है, ठीक है, जैसे कि पशु कम दूध देता है तो कम दूध वाली कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक को उपयोग में लाया जा सकता है। ठीक है। तो अगर दोस्तों ये जो इंजेक्शन है इसके रिगार्डिंग अगर आपको फिर भी किसी भी प्रकार का कोई डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ठीक है। और इस एंटीबायोटिक को हमेशा वेटनरी डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही उपयोग में लाएं और जब भी उपयोग में लाएं तो सावधानी से ही उपयोग में लाएं। तो गाइज़ अगर आपको CefquinCare इंजेक्शन पर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को आप लाइक करें, अन्य पशुपालक भाइयों के साथ, वेटनरी स्टूडेंट के साथ शेयर करें और।